Hello students, hope you guys are doing well. आज हम आगी कंटिनू करते हैं, लास्ट प्लास में बात कि थी, वैलेंस बॉन्ट थियोरी के बारे में, आज हम बात करेंगा कि हमारे पास इसके क्या लिमिटेशन्स थी, कैसे हमारे पास चीज़े को, आज हम और कम करेंगे विद्धा हेल पॉफ क्रिस्टल फिल्ड थोरी, तो इसका पहला मारे पास इमिटेशन्स था, यह यह नहीं बता पाया कि कुछ कॉम्प्लेक्स हमारे पास, जो मैटल लाइन हैं, वो आपके पास लो स्पिन बनाते हैं, पुछ हमारे पास कैसे बनाते हैं, हाई स्पिन, तो आप एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना, जो लो स्पिन बनते हैं, वो मोश्टी बनाएंगे, मारे पास ट्रॉंफिल लिगंड, जो कैसे बनते हैं, ट्रॉंफिल लिगंड लिगंड बनते हैं, और हाई स्मिन कॉंड बनाएंगे, वीकली उटल बनते हैं रहाएंगे, आउट रह हमारे पास, तो आप एक स्पिसों से चेक भी कर सकते हैं, लेकिन ये इसका इक प्रिक उमारे पास रिजन देन ही पाया, कि हमारे पास कौन से low field spin बनाएंगे, कौन से हमारे पास हाई spin बनाएंगे अगला इसने क्या बोल दिया It could not give satisfactory explanation for the color of complex that it is face to explain the absorption spectrum of cotton compound कि हमारे पास जो color बगरा show कर रहे हैं कौन सा color show करेंगे, कैसे आएगा उन सब के बारे में भी explain नहीं कर पाया था और नहीं strong field और weak field के बारे में distinguish कर पाया थे, उन में क्या differences होते हैं किसको हम strong माने, किसको हम weak मानने वाले तो इन सब बातों को हम किसमें discuss करेंगे crystal field theory में इसके जो postulate थे हमारे पास, वो क्या थे इसने metal ligand को उनको क्या मान लिया और दूसरी बात क्या बोल दिया अगर ligand हमारे पास NIN है तो metal हमारे पास, क्या मिलेगा, क्या मिलेगा तो force of attraction हो रहा है, वो क्यों हो रहा है प्लस मैंस हमारे पास क्या रहे हैं यहां पे opposite charges आते जाए next क्या बोल दिया, if the ligand is neutral हमारे पास neutral molecule दे रखा है जो हमारे पास water हो गया, amine हो गया, NSV हो गया then the negative end of dipole attracted towards the central metal line हमारे पास यहां पे क्या हो जाएगा, जो loan पे उस पे electron आएगा, उस पार्ट को हम क्या बोल देंगे वो behave करेगा as a negative part और मारे पास क्या करेगा, अपस में वो bonding करने, start कर देगा if ligand is considered as a point of negative charge they are arranged around the metal line such that the repulsion among them is minimum, मतला हमें क्या चाहिए हम उनको इस तरीके से अरेंजी मारे मैंने ये metal लगा दिया, तो मारे मेरे पास 4 ligand थे मैंने इसको ऐसे अरेंज कर लिया, 6 थे मैंने symmetric field हम्ह ही symmetric field तो हम क्या वो लेंगे कि regret Rum JC, कैसा होचूगा है अगर हमारे पास वो कैसा है, Unsymmetrical है तो हम क्या वो लेंगे, तो degeneracy है वो split हो जाएगी, split कैसे हो हमारे पास, ओडिपेंट करता है, कि हम किसकी बात कर रहे है, octah helemaal i किसी की बात कर रहे हैं या हम किसकी बात कर रहे हैं एक 3 हमारे डी में कितने होते हैं? 5 होते हैं, x, y, y, z, z, x नेचे आजाएंगे जिसको हम क्या बोलते हैं? T2, z बोलते हैं, x के र माइनस, y के और z के कहा हैंगे, उपर सम्किन क्या बोलते हैं? easy बोलते हैं, अब यहाँ पर क्या है? इन दोनों के बीच का difference हमारे पास यह आएगा इसको हमने क्या बोल दिया delta not delta stands for crystal field splitting energy और o stands for octa मतलब क्या निकाल रहे हैं यह cfsc निकाल रहे हैं किसकी octahedral field के लिए दूसरा हमारे पास अगर difference कितना है delta not है तो हमारे पास इसमें जो points आएंगे निच्चे वाला पास हमारे पास हो गए कितना हैगा minus point four delta not उपर वाला कितना हैगा point six इसके center एक line pass करते जो जिसको म्या बोलते हैं zero बोलते हमारे पास किम क्या बोलेंगे basically सिफसी का डियागराम कैसे होगा कैसे स्कृट करते हैं क्या बैरी सेंटर होता है क्या हमारे पास यहां पर आएंगे तो इसको मैं एक्सकों क्या बोलते हैं चिटू जी बोलते हैं और दूसरा आएगा स्कूर मारे पास इसको मैं एक्सकों क्या बोलते हैं इसको क्शला पर भीड़ाइनगे डेल्टा नोट से होना सटाट हो간 तो उसको हम पहले कहां लेके जाएंगे, एक excited state में लेके जाएंगे, having high energy, and the d orbitals, the average energy of the octos, इस तेकर हम उने क्या मान लिए अब इसको, 0 मान लिए इसको हम क्या बोलते हैं, very center बोलते है, 0 से उपर वाला part जो आएगा, easy हो कितना होगा, 0.6 delta note, above the average value, और जो निच्ची वाला हम हमारे पास अलग अलग ligand थे, अलग अलग ligand थे, उनके मारे पास अलग अलग क्या आई, CFSE की value आई, तो हमने अरेंज कर दिया, ligands को in order of their CFSE, जिसकी कम थी उसको पहले रख दिया, जिसकी मारे पास जादा है, उसको कहा रख दिया, आपने बाद में रख दिया, तो स्रीज हमारे पास बन के आई, उसको हम क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रो केमिकल स्रीज बोलते हैं, तो हमारे पास कुछ ऐसी एकी स्रीज निकल के आई, तो यहां से आपको पता लग गया, कि हमारे पास जो वोटरी है, उससे पहले वाले आ रहे हैं, उनको हमने क्या मान लिया, और जो Ammonia है, En है, Cn है, Co है, इनको चाहरों को हमने क्या मान लिया, Strong Legand मान लिया, जो हमारे पास, जो VBT थी, Valence Monitoring थी, वो बताने पाई थी, क्यों इसने कोई Spectro Chemical Series की नाम की बात नहीं किये थी, तो हम यहां से निकाल सकते हैं, कौन सा Strong आएगा, कौन सा हमारे पास क्या आएगा, Weak आएगा, Calculation कैसे करते हैं, बहुत असान है हमारे पास, हमने क्या बोल दिया, Formula CFSC, निचे वाले वेल्यों कितने आए थी, इसने क्या बोल दिया, तो हमारे पास आएगा, T2G में कितने इलेक्ट्रों आएगा, अब हमारे पास मालोग कुछ भी कॉन्फिरेशन आगी, मालोग आपने D1 कॉन्फिरेशन ले लिया, तो D1 में क्या है, इलेक्ट्रों एक ही है, पहले कहां जाएगा, हेविंग लोड नाजे निचे ही जाएगा, तो क्या आएगा, T2G1, EZ0, तो अप लिख दो, 0.4 x 1, 0.6 x 2, 0, तो मैंसे निकाल सकते हैं, सेम ऐसे क्या हो जाएगा, D2 का हो जाएगा, D3 का हो जाएगा, दिक्खत कहां पर आएगी, D4 में, इसको समझे हमारे पास, D4 में दो केस हैं हमारे पास, या तो स्ट्रोंग लिगंड मिल सकता है, या वीक लिगंड, आपको बता है जहां strong ligand मिलेगा वहां क्या होती है pairing हो जाएगी वीक वाले में pairing नहीं होती है तो मालब D4 का case आया तो मैंने 1, 2, 3 ऐसे place किये तो चोथा क्या होगा नीचे ही आएगा क्यों तो strong field ligand है pairing करवाएगा चोथा मारे पास नीचे ही आएगा लेकिंगर weekly ligand होगा तो मारे पास क्या होगा तीन नीचे चोथा मारे पास कहां पहुँछ जाएगा ऊपर पहुँछ जाएगा तो हम क्या लिखेंगे यहां पर पहुझ जाएगा T2.G4, E.G.0 यहां क्या आएगा T2G3 easy बन्तों मिहां से इनकी values निकाल सकते हैं सेम ऐसे ही case D5 में pairing हो जाएगी strong में इसमें pairing नहीं होगी D6 में pairing हो जाएगी यहां pairing नहीं होगी हमारे पास ऐसे ही किसका आएगा D7 का case हागे हमारे पास यहां पर वामरपस क्या है 6 यहां पर आएगे 7 यहां पर आना स्टार्ट होगा और यहां क्या होगे 1,2,3,4,5,5,6,7 नेचे आएगे तो आप इसको system से चलते जाओ हमारे पास की पहले energy किसकी है बस simple सी बात या रखनी है हमारे पास जहां strong field लिकेंड आएगा वहां आपको pairing करवानी है और वीक वाले में pairing नहीं करवानी है कि उसनों अपने आप आपके पास क्या हो जाएगा correct होता चला जाएगा जहां हमारे पास D8, D9, D9 की बात करते है हमारे पास एक possible case बनता है चाहिए आपके पास strong हो, चाहिए weak हो हमारे पास यही case आएगे कि हमारे पास D8 है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 चाहिए ऐसे का strong की तरह माल लो चाहिए weak की तरह माल लो हमारे पास same वही case बनना है तो हमारे पास इन में क्या हैंगी तीनों में same value आपके पास आती चली जाएग अब यहाँ पे concept आजा है किसका pairing energy का pairing energy क्या होती है the value of delta naught is usually compared with the energy required for the electron pairing हमारे पास CFSC की जो value होती है उसको हम किस से compare करते है कि उस electrons को pairing करने के लिए कितनी energy चाहिए in a single orbital और इस energy को हम क्या बोलते है pairing energy बोलते हैं इसको हम किस से लिखके दिखाते है पी से लिखके दिखाते है तो यहाँ पे दो case आते है अगर हमारे पास CFSC की value जादा है किस से pairing से तो pairing हो जाएगी मतलब हमारे पास ऐसे ligand कोन से होते है strong field ligand हमने यहाँ से define भी करते है कि strong field ligand किस को बोलेंगे जहाँ पे CFSC की value pairing से जादा हैगी वहाँ pairing हो जाएगी और pairing किस में होती है strong field ligand में उल्टा case अगर उसकी value कम है तो pairing नहीं होगी मतलब कैसे ligand है यह weak field ligand है तो यह आपको समझना है कैसे हमारे पास चीज़े इसमें vary करती हुई चल रही है next हमारे पास है crystal field theory CFT हमारे पास है निचे आया था T2G उपर क्या आया था EG निचे यह 3 आये थे उपर क्या आये थे दोनों उल्टा कर दो उपर यह 3 पहुंच जाएंगे निचे यह आये तो उपर कितना आया था 0.6 0.6 निचे आजएगा 0.4 कहा पहुंच जाएगा उपर वहाँ डिफरेंट्स आया था डेल्टा नोट डेल्टा सेंट्स पूर C F S C O सेंट्स पूर OCTATAL यहां क्या आयेगा डेल्टा T आयेगा तो महरे पास क्या हो गया 0.4 DT-0.6 से डेल्टा T तो महरे पास यह सब चीज़े हैं कि हमारे पास कैसे इसका डियार्म आएगा बाकि we S look we asked किसका पूछते हैं आपके पास है ठाज़ मसरे महरे डेल्टा का हमारे पास नहीं यहां किसका पूछते हैं गत का ही mainly mainly मैनली पूछते हैं तो उसका हमें धिएनर रखना